हेलो एवरीवन, आज पढ़ेंगे, क्या पढ़ने वाले हैं भाई? Light. तो क्लास नाइन्थ हो गया है, अब क्लास टेंथ, ठीक है। तो क्लास टेंथ में जो पहला टॉपिक है, चैप्टर नंबर वन, वन नहीं है भाई, वन जीरो है, हाँ मेरे ख्याल से टेंथ है। और चैप्टर का नाम Light रिफ्लेक्शन एंड, हाँ रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। देखो हम लोग कितनी जल्दी नाइन्थ से टेंथ में आ गए, फिर इलेवेंथ में चले जाएँगे, फिर ट्वेल्थ में चले जाएँगे। हाँ, इसमें Light के बारे में आपको आइडिया है। प्लेन सरफेस रिफ्लेक्शन पढ़ा था हमने क्लास एट्थ में। कहने लगा हमने कब पढ़ा भाई साहब? <laughs> क्लास एट्थ में था ना प्लेन सरफेस रिफ्लेक्शन। तो क्लास एट्थ में आपने पढ़ा था कि Light किसी प्लेन मिरर से जब रिफ्लेक्ट होती है तो क्या होता है, तो वो कुछ लॉज फॉलो करती है। कौन से लॉज? अगर मान लो ये प्लेन सरफेस है और एक कोई रे ऐसे आई, रे तो समझते हैं ना, ray is the path followed by light. तो अभी कोई रे आई, मान लो पेंसिल बीम ऑफ Light ऐसे आपने भेजी, लेजर लोग काफी खेलते हैं उससे, वो Light आप इस पर भेजोगे तो ये जो लाइन मैंने खींची है ये कितने, ये क्या कहलाती है? ले इसमें प्रिंसिपल एक्सिस आ गया, इसको कहते हैं नॉर्मल। क्या कहते हैं? नॉर्मल, है ना। और ये कौन, ये कौन है? ये कहलाती है इंसिडेंट रे। कौन सी रे? इंसिडेंट रे। और ये नॉर्मल हो गया। अब रिफ्लेक्ट होके Light रे ऐसे गई तो ये कौन सी रे कहलाएगी फिर? रिफ्लेक्टेड रे, यही है ना, रिफ्लेक्ट कर गई, वापस लौट गई। नॉर्मल के और इंसिडेंट रे के बीच के एंगल को क्या कहते हैं? Angle of incidence. ये कौन सा है? Angle of incidence. ये तो सब पता होना चाहिए ना भाई। हाँ, और ये वाला एंगल क्या कहलाता है? एंगल ऑफ है रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्टेड रे, कुछ भी बक दो, रिफ्लेक्शन। तो angle of incidence, angle of reflection दो टर्म है, ठीक है। अच्छा बताओ, आई बड़ा है कि आर बड़ा है? इधर आई बड़ा है कि आर बड़ा है? सेम होंगे। अगर ये रिफ्लेक्शन है तो क्या बातें आएँगी? पहले दो लॉज पढ़े थे हम लोगों ने, टू लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, दोनों बताओ जल्दी से। पहला क्या है?
अरे बता दो कोई। दो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़े थे कि नहीं क्लास में, एट्थ में? कहने लगे पता नहीं क्या पढ़ा था क्या नहीं। सेम होती है इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे सेम कैसे हो जाएगी? एक ही पॉइंट से जाएँगी। उन दोनों का एंगल, किन दोनों का? Angle of incident ray, angle of reflection मैंने लिखा ही नहीं। ये angle of reflection and angle of incidence, ये दोनों क्या होंगे? इक्वल होंगे। लेकिन पहला लॉ तो बताओ, फर्स्ट लॉ क्या है? नॉर्मल, हाँ हाँ, नॉर्मल इंसिडेंट रे, शब्दों को जैसे इंसिडेंट रे और हाँ, ये आप लोग कई बार ना इंसिडेंट जो वर्ड है उसको एज इट इज प्रोनाउंस करो, रिफ्लेक्शन रे बोल दिया या कुछ और बोल दिया, ये सब नहीं चलेगा। Angle normal incident ray, incident अकेला शब्द नहीं चलेगा, कहने normal incident reflection equal same, वही तो बोला था, ये सब नहीं चलेगा। पूरे वर्ड एक एक वर्ड का मीनिंग है, ऐसे थोड़ी रैंडम कुछ भी बोल दिया। कहने लगे उसमें से पाँच शब्द मिल तो रहे थे हमारे। हाँ, normal incident ray and reflected ray must lie in, हाँ, must lie in same plane. इसका क्या मतलब है? एक ही प्लेन पर होंगे। इसका मतलब लाइन कहाँ से आ गई जब प्लेन बोला है तो? एक ही प्लेन पर होंगे। एक ही प्लेन का मतलब समझते हैं ना, पक्की बात है। अगर इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैंने यहाँ पर ऐसे मिरर रखा, मिरर दिखाई दे रहा है, मिरर किस प्लेन पर है? बोर्ड के प्लेन पर दिख रहा है, और जो मिरर का प्लेन है वो ऐसे होगा, ये मिरर का प्लेन आया, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर एक रे ऐसे भेजी कोई, ये रे कौन से प्लेन पर है? मिरर के प्लेन पर है। तो अभी नॉर्मल आपने खींचा तो नॉर्मल भी बोर्ड, ये, ये मिरर के प्लेन पर नहीं है, कौन से प्लेन पर है ये रे? बोर्ड के प्लेन पर है। अरे जो बोर्ड का प्लेन है वही तो है बोर्ड्स प्लेन। ये नॉर्मल आ गया, इसको नॉर्मल कहते हैं। ये कौन से प्लेन पर है? मिरर के प्लेन पर। कहां से? मिरर का प्लेन तो ऐसे है यार, इस प्लेन पर है क्या ये? अरे बोर्ड के प्लेन ही पर तो है। अभी मैंने कहा ये मेरा मिरर है, इस पर, इस पर लाई जो लाइन करेगी वो इसके प्लेन पर कहलाएगी। ये तो इस पर लाई कर रही है, बोर्ड के प्लेन पर नहीं है। हाँ, तो ये नॉर्मल कौन से प्लेन पर हुआ? बोर्ड प्लेन है ना, ये भी बोर्ड के प्लेन पर है, ये बोर्ड के प्लेन पर आ गया।
बोर्ड्स प्लेन, ठीक है। अब क्या रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जा सकती है? ऐसे जा सकती है क्या? ऐसे जा सकती है क्या? नहीं जा सकती। रिफ्लेक्टेड रे कैसे जा सकती है? ऐसे जा सकती है? अरे यहाँ से रे भेजी थी ऐसे करके सीधी, यहाँ पर मिरर रखा हुआ था ऐसे, रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जा सकती है? ऐसे रिफ्लेक्टेड रे को कहाँ होना चाहिए? इसको, इस, ये इंसिडेंट रे नॉर्मल, ये कौन से प्लेन पर है? बोर्ड के प्लेन पर है। तो रिफ्लेक्टेड रे को इसी प्लेन पर होना जरूरी है, उसी प्लेन पर होना जरूरी है। ऐसे जिसने बनाया वो गया काम से, ऐसे जैसे मैं बना रहा हूं ऐसे नहीं जाएगी। ये बात आपको समझनी है। ये तीनों क्या होंगे? एक ही प्लेन पर, एक ही प्लेन पर होना चाहिए। तो जो रिफ्लेक्टेड रे होगी वो कैसे जाएगी? इसी प्लेन पर जाएगी। ये है पहला लॉ। और दूसरा लॉ क्या है? हाँ, ये एंगल का नाम क्या है? एंगल, ये एंगल कौन है? कैसे पता? क्योंकि ये इंसिडेंट रे है, नॉर्मल के बीच का एंगल कहलाता है आई, एंगल ऑफ इंसिडेंस। ये कौन सा एंगल है? Angle of reflection. इन दोनों को क्या होना चाहिए? इक्वल होना चाहिए। दूसरा लॉ हो गया। नॉर्मल 90 डिग्री पर होता है, है ना? नॉर्मल हमेशा 90 डिग्री पर, किससे 90 डिग्री पर होता है? मिरर से। ये कोई लॉ नहीं है, जो 90 डिग्री पर होता है उसे नॉर्मल कहते हैं, ठीक है। नॉर्मल को 90 डिग्री पर, नॉर्मल 90 डिग्री पर होता है कहना ठीक बात नहीं है। A line which is perpendicular to plane is called normal, ठीक है। जो भी 90 डिग्री पर होगा उसे नॉर्मल कहेंगे। तो अब ऑब्वियस है कि नॉर्मल 90 डिग्री पर, तो ये रो-, कोई रूल कोई लॉ नहीं है। डन, ठीक है। ये तो आप बात समझते हैं जी, है जी। जल्दी नोट करो, 5 सेकंड, ठीक है। ये नोट कर लिए ना? हाँ जी, चलो। तो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, तो ये अभी तो एट्थ की बातें हुई थी सारी, है ना। इसके आगे बढ़े कि ना बढ़े, कि यहीं पे खत्म हो जाएगा कार्यक्रम, बताओ जल्दी। अच्छा, अब देखो ध्यान से सुनना। प्लेन मिरर से, से रिलेटेड जो हमने पहले पढ़ रखा है वो क्या पढ़ रखा है कि अगर मान लीजिए कोई एक ऑब्जेक्ट है बी, मान लो ये मैंने आपको एक लेटर दे दिया बी, बी अच्छा नहीं लग रहा आपको, अच्छा लग रहा है, मैं कोई और लेटर ले लेता हूँ, जेड बोल रहे हैं ले लो, क्या ले लो जेड, मैं अपना नाम ले लेता हूँ MK। अभी इसकी प्लेन मिरर में इमेज बनवाने को आपसे कहा जाए तो बना देंगे आप? बनाओ।
ये इमेज छोटी बनेगी कि बड़ी? सेम साइज। अच्छा, ये आपको पहले से पता है कि सेम साइज की इमेज बनती है। हाँ, रियल बनेगी कि वर्चुअल? वर्चुअल बनेगी। वर्चुअल मतलब, वर्चुअल मतलब, वर्चुअल मतलब वर्चुअल बोले, वर्चुअल क्या मतलब? वर्चुअल इमेज का मतलब जो इमेज रियल ना हो। यार ऐसे तो यार मतलब कैसे चलेगा? बोले वर्चुअल मतलब रियल ना हो, रियल मतलब बोले वर्चुअल ना हो। अरे वर्चुअल इमेज का क्या मतलब है? है जी, if you can not take that image on screen, अगर आप उस इमेज को स्क्रीन पर ना बना सको, स्क्रीन मतलब, स्क्रीन मतलब आप एक पर्दा लो, पर्दा, पर्दा समझते हो ना, उस पर्दे को लगा दो। जैसे मान लो यहाँ पर आपने कहा कि इस पॉइंट पर यहाँ कहीं पर इमेज बनेगी MK की, तो यहाँ पर आप एक स्क्रीन लगाओ और स्क्रीन पर वो इमेज आपको दिखे, बन, दिख, बने एकदम साफ साफ पर्दे पर आए, स्क्रीन पर बने, तो उसे रियल इमेज कहते हैं। और अगर वो स्क्रीन पर ना बन पाए तो उसे वर्चुअल इमेज कहेंगे। दिखेगी तो, दिखेगी तो किस लिए? रिफ्लेक्टेड Light से। जैसे मान लो, मैं अब यहाँ से हट जा रहा हूँ, जैसे मान लो आपने कहा यहाँ पर एक मिरर है, यहाँ पर आपने क्या किया, एक कैंडल जला दी, ठीक है, ये कैंडल जल रही है। अब आपने कहा देखो इमेज यहाँ बन रही है कहीं पर ऐसे, है ना, कहाँ है भाई, यहाँ पर आपने कहा एक कैंडल यहाँ पर ऐसे कुछ बनेगी, कैंडल की इमेज, ये आपने यहाँ पर ऑब्जेक्ट रखा, यहाँ पर आपको क्या दिखाई देगी, इमेज आपको फील होगी जैसे कैंडल मिरर के पीछे जल रही हो, ऐसा दिखेगा कि नहीं? अगर आपने जहाँ पर आपको इमेज फील हो रही है वहाँ पर आपने स्क्रीन लगा दी, कोई स्क्रीन समझते हो ना, नॉर्मल पर्दा कपड़ा कोई लगा दो, है ना, तो वहाँ पर अगर व्हाइट कलर का पर्दा लगा दो कोई, अगर वहाँ पर आपको वो कैंडल की इमेज बनती हुई दिखाई दे तो आप कहोगे कि भैया ये इमेज स्क्रीन पर बन रही है। अगर वो ना बने तो, तो वर्चुअल है, सिंपल सी बात है। अब स्क्रीन पर इमेज बनेगी कैसे? जब वहाँ Light रेज जाएँगी, है ना, जब वहाँ Light जाएगी तभी तो स्क्रीन पर इमेज बनेगी। समझ गए बात को? अगर वो वहाँ नहीं बनी, Light रे वहाँ नहीं पहुँच रही, तो इसका मतलब है जो आप देख रहे हो, जो आपको फील आ रहा है कि यहाँ पर कोई कैंडल जल रही है दर्पण के पीछे, मिरर के पीछे, वो वर्चुअल है। वो क्या है? वर्चुअल है। अब होता क्या है, जैसे मान लो आपने मिरर लिया।
यहां पर आपने कोई एक ऑब्जेक्ट रखा तो ये ऑब्जेक्ट कहलाता है, ये रखा है आपने, है ना। अब ऑब्जेक्ट से मान लो हर डायरेक्शन में रेज चलेंगी, तो कुछ रेज तो आपको पता है कि मिरर की तरफ भी जाएंगी, है ना। वैसे तो हर डायरेक्शन में चलेंगी, लेकिन जो मिरर की तरफ जा रही हैं हम उस पर ध्यान दे रहे हैं। ये रेज रिफ्लेक्ट होंगी ऐसे ऐसे अलग अलग डायरेक्शन में। अब अगर आप यहां पर कहीं पर खड़े हो, आपकी आंख यहां पर है, तो कुछ रेज रिफ्लेक्ट होके आपकी आंख में भी जाएंगी। आपकी आंख का एक परसेप्शन होता है, आपकी आंख को एक उसके अंदर प्रोग्राम फीडेड है। प्रोग्राम कहता है कि ये रेज जो आपकी आ रही हैं, जैसे मान लो आपने यहां पर एक पॉइंट देखा, Light सोर्स, स्टार को देखा आपने, ठीक है, बहुत दूर से आपने एक Light सोर्स को देखा, पॉइंट सोर्स दिख रहा है आपको। कैसे दिखता है आपको ये? ऐसे आपकी यहाँ ऐसे रेज निकल रही हैं, रेज तो हर डायरेक्शन में जा रही हैं, एवरी पॉसिबल डायरेक्शन में जा रही होंगी, लेकिन आपकी आंख मान लो यहां पर कहीं पर आ गई, अब आंख में रेज घुसी है ऐसे, समझ रहे हो बात को? तो रेज को दिमाग जो है वो अंदाजा लगाता है कि रेज कितने ऐसे आई फैलती हुई, ये कहां से आ रही होंगी, तो वो कहां कन्वर्ट, उनका जो पॉइंट है सोर्स, उसको ढूंढता है दिमाग गणित लगा के, और फिर बताता है कि यहां पर कोई सोर्स रखा हुआ है। आपको ये सोर्स कैसे दिखा? ये जब Light आपकी आंख के अंदर गई तो उसने सेंसेशन जनरेट किए, और वो किस डायरेक्शन से ट्रेवल करती हुई आई उन सबको ट्रेस किया गया। तो आंख के अंदर जो रे चली आपकी उसको ट्रेस किया गया। मान लो इतने पार्ट को ट्रेस किया आंख ने, जो पार्ट ऑफ the light, जो पाथ Light ने फॉलो किया उसको ट्रेस किया उसने, उसके बेसिस पर मैथमेटिकल कैलकुलेशन डाटा का को सिंक्रोनाइज करके उसने गणित लगा के बताया कि यहां पर आपका ऑब्जेक्ट होगा। ये सब कुछ नहीं गया दिमाग में ना आंख में, आंख ने इतने पार्ट को लिया, अरे Light का इतना ही कुछ पार्ट ही तो आपकी कुछ रेज अंदर गई होंगी तो आंख में कितनी देर चली होंगी वो, जरा सी देर, व्हाटएवर जो भी है। तो ये रेज इसके बेसिस पर, इतने पार्ट के बेसिस पर ब्रेन आपको बताएगा कि ये रेज कहां से आ रही हैं, वो बताएगा यहां से आ रही हैं, मतलब इन रेज का सोर्स ढूंढेगा ब्रेन, कैलकुलेट कर लेगा और यहां पर आपको ऑब्जेक्ट दिखाएगा। तो उसने कैसे कैलकुलेट किया? जो रेज आंख में गई। अब आपकी आंख में मान लो यहां से रेज आई ऐसे करके, एक रेज आपने कहा यहां से आई ऐसे, एक रे यहां से आई। अब बहुत सारी रेज आएंगी, वैसे तो इनफाइनाइट रेज होती हैं, मैं तो दो समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब दिमाग ट्रेस करेगा कि ये रेज पक्का कहां से आ रही है, पीछे से कहीं से आ रही है, इस पॉइंट से आ रही है। तो वो इस ऑब्जेक्ट की इमेज कहां दिखाएगा? पीछे। समझ गए बात को? तो आंख किसको अब किस कैसे देखती है चीजों को? जो रेज अंदर जाएंगी उससे देखेगी आंख। तो आंख ने तो यहां पर जो रेज थोड़ी सी आंख के अंदर चली, इतने से पार्ट से इमेज को बना लिया। अब वो वहां बनी है नहीं बनी है उससे उसको कोई मतलब नहीं।
समझ गए बात को? इसमें इसने एक एक बात दिमाग में रखी गई है यहाँ पर कि Light हमेशा सीधे रास्ते पर चलती है। इसने क्या इमेजिन किया कर रखा है ब्रेन ने, हमारे प्रिंसिपल बना रखा है अपने दिमाग में, प्रिंसिपल है उसका कि Light हमेशा कैसे चलेगी, सीधे रास्ते पर चलेगी। हाँ, तो हमें फिर वो नहीं दिखती नहीं एक्चुअल पोजीशन, कई बार हमें एक्चुअल पोजीशन नहीं दिखती है। जैसे मान लो ये कौन है, ये है मान लो अर्थ, ठीक है। अब यहां बहुत दूरी पर कहीं पर है कौन, सन, ये सन है, बहुत दूर है सन। अब क्या होता है कि अर्थ, अब ये मैं दूर दिखाऊंगा तो बाहर जाना पड़ेगा मुझे, ये अर्थ का इसके चारों तरफ कुछ एटमॉस्फेयर है, ठीक है। अब यहां से यहां पर आप बैठे हो, आपकी आंख यहां पर है, इधर आपको सन नहीं दिखाई देना चाहिए। अगर आपकी आंख यहां पर है, कोई ऑब्जर्वर यहां पर है, तो सन से निकलने वाली रेज इस ऑब्जर्वर को नहीं दिखेगी। कैसे दिखेगी? अब लेकिन एटमॉस्फेयर की वजह से क्या होता है, कोई रे आई जो कि सीधी जाना चाहिए थी, वो सीधी ना जाके बैंड हो हुआ के आंख में चली गई। रिफ्रैक्शन के करते तुमने कहा था ना बैंड होती है Light, तो एटमॉस्फेयर में उसने Light थोड़ी सी बैंड हुई, वो आंख में चली गई। अब आंख सन का इमेजिन करेगी कि यहां पर है सन, इसको क्या कहेंगे, ये क्या हुआ, तो सन आपको यहां दिखाई देगा। अब यहां पर जो बैंड होकर Light आती है वो काफी कम आती है। You know there is term called twilight. सुबह और शाम के आपने देखा होगा कि जो रोशनी है वो काफी हल्की होती है, that is called twilight. तो वो आपको कैसे दिखाई देता है, मतलब इतनी सूरज सामने आया नहीं और सूरज की रोशनी आ जाती है, है ना। सूरज अभी सामने कब आएगा, जब सूरज ठीक इस लाइन के इस, इस लाइन पर आएगा तब सूरज सामने होना चाहिए कायदे से। लेकिन आपको सूरज दिखने लग गया है और हल्की हल्की Light भी दिखने लग गई है। वो ऐसा क्यों होता है? रिफ्रैक्ट, इसको कहते हैं रिफ्रैक्शन, बैंडिंग। मीडियम के कारण क्या हो रहा है, अभी इस पर बात करेंगे आपसे, आपने बात को फैला दिया, ठीक है। मैं आपको क्या बता रहा था, कुछ बताया था मैंने आपको कि जो ब्रेन है, आंख जो है और ब्रेन पूरा सिस्टम, ये क्या करता है, जो रे आपकी आंख में जाएंगी उनके सोर्स को ढूंढता है मैथमेटिकली। ये आपकी आंख में गई, कहां आंख में ये रेज गई, और इन रेज के बेसिस पर ये कैलकुलेट करेगा कि कहां से आ रही Light. अब हो सकता है एक्चुअली वहां से ना आ रही हो, ठीक है, ये बात क्लियर है? हाँ जी, होती है ना, मैंने कब कहा, तुमने कहा था बेंड होती है Light. हाँ तो हमने बताया, फिर जब तुमने सवाल किया तो हमने जवाब दिया। अब मेरे को मेरा सवाल अभी लेकिन वापस आ गया है, है ना। पहले तो ये बताओ कि इसका इमेज कैसा बना है, आपने मुझे दिख ही नहीं रहा कहीं, कहाँ है, फोटो बना के दिखाओ।
एम के। अरे सही यार, तुम लोग सब सही बना लिए, एकदम सही सही। कहाँ है मिरर? तो इधर लगा हुआ है, इन्होंने तो यहाँ बना दिया। कहने लगे ये ले, कहने लगा ऐसे क्या घबराने की बात है। कहने लगे यहाँ कैसे बनेगी इमेज, यहाँ बनेगी इमेज, यहाँ कैसे बनेगी, मिरर ये लगा हुआ, किससे? हाँ इधर बनाओ, तूने नीचे बना दी, हाँ तो पीछे बनाओ, जहाँ बनेगी वहाँ बनाओ। बन गई। कैसे बनाते हैं इमेज? देखो बहुत सिंपल सा तरीका बताऊँगा, ध्यान से सुनना, मिरर रख के नहीं देख लियो, है ना। मिरर रख के वहाँ पर कौन मिरर दे, देगा आपको। इसमें ऐसे नाम रख लेते हैं हम, जैसे मैंने कहा इस पॉइंट का नाम वन, इस पॉइंट का नाम टू, इस पॉइंट का नाम थ्री, फोर, फाइव, सिक्स। अब वन की इमेज, जैसे वन यहाँ से जितनी डिस्टेंस पर है उतनी डिस्टेंस पर वन की इमेज आएगी वन डैश। अब आपने कहा टू जितनी डिस्टेंस पर है उतनी डिस्टेंस पर टू की इमेज आएगी टू डैश, थ्री की इमेज थ्री डैश। समझ रहे हो बात को? फोर की इमेज यहाँ पर ऐसे फोर डैश, ठीक है। तो अब इन सारे पॉइंट्स को फिर मिला दोगे आप, मिला पाओगे कि नहीं मिला पाओगे? तो ये आपका कुछ बन जाएगा के, और इसी तरह से आप एम की बनाओगे, है ना। जब कभी आपको डाउट होगा तो आप क्या करोगे, एक एक पॉइंट को लेके इमेज बना लोगे। नहीं, ये बहुत फंडामेंटल तरीका है। अच्छा फिर क्या है कि अब हमारे पास लेकिन एक बहुत हाई फाई कंप्यूटर है दिमाग के अंदर, तो हम कई बार फंडामेंटल फंडामेंटल से बियॉन्ड जाके सोच लेते हैं और एक बार में सीधे इमेज बना देते हैं। लेकिन कई बार कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है, ब्रेन कंफ्यूज रहता है, ऑप्टिकल इल्यूजन नाम की चीजें होती हैं। तो उससे बचने के लिए मैंने आपको तरीका बताया कि ऐसे पॉइंट मार्क कर लो, उनकी डिस्टेंसेस देख लो, ट्रेस कर दोगे आप, चाहे कितना भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हो। ये इमेज चूँकि स्क्रीन पर नहीं आएगी, इसलिए इस इमेज को क्या कहा जाएगा? वर्चुअल इमेज। क्या कहा जाएगा? वर्चुअल। ठीक है जी। और ये इन्वर्टेड है कि इरेक्ट है? इरेक्ट है। आए जी, कैसी है ये? ये कैसी है? Laterally inverted. अरे यार एम के का के एम हो गया ना, उल्टा भी तो हो गया, के भी पलटा हुआ है पूरा, तो कैसी है? Lateral inverted. ये याद रखना, शब्द पूछा जाता है कि प्लेन मिरर से जो इमेज बनती है वो कैसी होती है? लेटरल इन्वर्टेड होती है। ठीक है, मतलब अगर आपसे कहा जाए कि यहाँ पर ये मिरर है और यहाँ पर एक पेंसिल रख दी आपने, तो इसकी इमेज कैसी बनेगी? तो आप कहोगे पेंसिल लेटरली इन्वर्टेड बन जाएगी, मतलब इसकी इमेज जो बनेगी वो कुछ इस तरह की बन जाएगी, है ना? कोई दिक्कत की बात तो नहीं, पक्की बात। अच्छा, एक ये सारी बातें क्लियर, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना? अच्छा, अभी देखो मैं एक दो बातें और छोटी-छोटी सी करूँगा आपसे, बहुत ध्यान से समझना। वर्चुअल इमेज क्या थी? जिसे आप स्क्रीन पर ना ले सकें, can not form on screen, can not form on screen, ठीक है। लेटरल इन्वर्टेड आप समझते ही हैं, ठीक है ना। ये लेटरली ये लेटरल इन्वर्जन है, अगर आप देख लो तो ठीक है जी। अब मैं कुछ बातें और करूँ हल्की फुल्की। ये तो था प्लेन मिरर की बात, है ना। अच्छा, एक बात मुझे ये बताओ, अब मैं थोड़ी सी बात, थोड़ा सा एक कदम आगे बढ़ के बात कर रहा हूँ। ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं? What is object? ऐसी बॉडी जिसके पास मास है। और इमेज किसे कहते हैं? दर्पण में आपने अपने आप को देखा है कभी? मिरर, मिरर में देखा है? तो ऑब्जेक्ट कौन है और इमेज कौन है? अच्छा, जो ऑब्जेक्ट आप हो और इमेज कौन है? बढ़िया जी। देखिए अभी हम पढ़ रहे हैं क्या, ये Light फाइट की कहानी पढ़ रहे हैं। ये सारी बातें जो ऑब्जेक्ट इमेज की बात हो रही है, ये जैसे मान लो आपने कहा कि यहाँ पर आपने कोई एक कैंडल लगाई थी, है ना, और ये कैंडल्स, ये सामने कौन था? मिरर था। तो ये ऑब्जेक्ट जो है इस मिरर के लिए, ये जो भी वॉट एवर इट इज, इस मिरर के लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनना, मैं कैंडल हटा रहा हूँ। मैंने कहा यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा, पॉइंट ऑब्जेक्ट, इसकी ये कितनी डिस्टेंस पर रखा? मान लो मैंने कहा ये दो मीटर की डिस्टेंस पर रखा। इमेज किधर बनेगी? दो मीटर पीछे बनेगी, बनेगी कि नहीं? दो मीटर ही है ना। तो यहाँ पर आपने कहा ये बन गई इमेज। अब मैंने क्या किया, यहाँ पर एक और मिरर लगा दिया, लगा दिया। कभी आपने दो पैरेलल मिरर की सिचुएशन देखी है? क्या होता है उसमें? बहुत सारी इमेजेस बन जाती हैं। पता है वो कैसे होता है? हाँ, वही समझाने की कोशिश करूँगा, ध्यान से देखना। अभी क्या है कि मैंने यहाँ पर एक मान लो वो लगा रखी है, क्या, इसको ढक दिया है कपड़े से, इस तरफ Light नहीं जा सकती इस ऑब्जेक्ट की। लेकिन आप देखोगे कि अगर आप इधर को मुंह करके खड़े होगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी इमेजेस दिखाई देंगी।
ऑब्जेक्ट नहीं दिखेगा, ऑब्जेक्ट से Light बिल्कुल नहीं जा सकती। यहाँ पर मैंने इसको काले कपड़े से इधर इतना आधा ढक रखा है, बॉक्स लगा के, बॉक्स होता है ना, उसको आधा कट किया और बॉक्स को यहाँ पर ऐसे अड़ा दिया ताकि इसकी Light इस पर ना जा पाए। तो फिर इसने इमेज की बनाई, उनका ऑब्जेक्ट कहाँ है भाई? इसको तो मैंने यहाँ रख दिया, इसने यहाँ पर मुझे कुछ दिखाई Light, यहाँ पर इमेजेस बनती हुई दिखाई नहीं दूर दूर। मैंने कहा ये जो इमेजेस बनी, मैंने कहा ये मान लो इसका नाम I one रख दो, इसका नाम आई टू रख दो, इसका नाम I three रख दो, इसका ऑब्जेक्ट कहाँ है? हाँ ये जो मिरर है,
मतलब इसको रिफ्लेक्ट
तो आप ये इन्होंने मुझे अब जो समझाया मैं उसको समझने की कोशिश कर रहा हूँ। इन्होंने कहा देखो ऐसे Light रिफ्लेक्ट हुई होगी, ये रिफ्लेक्टेड Light ऐसे गई होगी, गई होगी कि नहीं? अब क्या होगा कि ऐसा लगेगा, कैसा लगेगा इस मिरर को, कौन से वाले को, इसका नाम रख लो एम टू, इसका नाम रख लिया एम वन। अब इस मिरर को ऐसा लगेगा जैसे यहाँ से Light आ रही है, यहाँ से ऐसे Light आ रही है, और भी ऐसे आप देखोगे ये रिफ्लेक्ट होगी, ऐसा लगेगा जैसे Light कहाँ से आ रही, इधर से आ रही, कहाँ से आ रही, इधर से Light आ रही। अब Light इधर से आ रही तो उसको लगेगा कि वहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है, क्योंकि Light कहाँ से आती, ऑब्जेक्ट से आती है। क्या वाकई यहाँ से आ रही Light? नहीं आ रही। हाँ जी, नहीं नहीं वो तो ठीक है, इसको, इसके लिए ऑब्जेक्ट कौन है? हाँ, तो यही इमेज जो है वो इस, इस मिरर के लिए किसका काम कर रही, ऑब्जेक्ट का, है ना। तो इस पॉइंट को आपने इमेज भी कहा, ऑब्जेक्ट भी कहा। ये कैसे पॉसिबल है कि ये ऑब्जेक्ट भी है इमेज भी है?
ये उसकी
अब मैं समझ गया बात। हाँ, तो कोई पॉइंट किसी के लिए ऑब्जेक्ट और किसी और के लिए इमेज हो सकता है। इसका मतलब है ऑब्जेक्ट और इमेज आप मिरर के रिलेटिव बता रहे हो, मतलब जो ऑब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट वाकई ऑब्जेक्ट होना जरूरी नहीं है। हाँ, तो अभी आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कही कि जो ऑब्जेक्ट है ना उसमें मास होना जरूरी है क्या? इसमें, इस ऑब्जेक्ट में मास है क्या? तुमने कहा था ऑब्जेक्ट में मास होता है। नॉर्मली क्या होता है? नॉर्मली तो इसके लिए ये ऑब्जेक्ट है और ये इमेज है, और इस, इसके लिए क्या है ऑब्जेक्ट? ये इमेज ऑब्जेक्ट का काम कर रही है। तो अब आपको ध्यान रखना है, हमारे जो ऑब्जेक्ट के परसेप्शन है कि कोई रियल ऑब्जेक्ट जिसको आप उठा के एक जगह से दूसरी जगह रख सको, जिसको आप फील कर सको, है ना, हमारे लिए। लेकिन ऑप्टिक्स में या Light के केस में जब आप रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन की बात करते हो, इस टॉपिक को हम लोग कहते हैं ऑप्टिक्स। क्या कहते हैं? ऑप्टिक्स, है ना। आप कभी ऑप्टिशियन के पास गए होगे चश्मा लगवाने, किसके पास जाते हैं हम लोग? ऑप्थो, आप, लेकिन भाई साहब याद नहीं आ रहा, चश्मे वाले के पास जाते हैं भाई साहब, है?
रहने दो, ऑप्थोमोलॉजिस्ट, ऑप्थोमोलॉजिस्ट, उसके पास जाते हैं। मैंने उससे पूछा तुम कौन हो? बोला चश्मे वाले। उसने नहीं बताया कुछ, ठीक है। तो अभी जो नोटिसेबल बात है कि object and image, object and image, ये बात सुन लो, दिमाग में रख लेना कि object and image are defined for, defined for, for what? For mirror, for lens, for anything. तो अभी मतलब ऑब्जेक्ट और इमेज किन के लिए डिफाइन होते हैं? मिरर के लिए डिफाइन होगा, लेंस के, हमारे लिए डिफाइन नहीं होगा। ऑप्टिक्स में, इस टॉपिक में, रे ऑप्टिक्स में हम क्या पढ़ते हैं कि ऑब्जेक्ट और इमेज किसके लिए डिफाइन करेंगे? मिरर के लिए। तो कोई चीज, कोई point which can behave as an image for this mirror can behave as an object for another mirror. ये बात क्लियर रहेगी आपको, पक्की बात है, बहुत ही बढ़िया बात है, घबराने की कोई बात नहीं। अब मैं एक छोटा सा आपकी छोटा सा एक छोटा सा एग्जांपल दूँगा, आप बताना है ना। एक रे डायग्राम बनाएँगे आप सारे लोग। अब रे डायग्राम से सीखी जाती है शुरू शुरू में, जब आप ऑप्टिक्स ये पढ़ते हो, रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन, तो आपको रे बनाने की प्रैक्टिस करनी पड़ती है। वो डायग्राम बनाओ, अभी मैं दे रहा हूँ आपको। ये मिरर है मान लो, ध्यान से देखना, ठीक है। हाँ जी, देखिएगा यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, एक ऑब्जेक्ट रख दिया। अब आप इसमें मुझे इंसिडेंट रे दिखाओ, रिफ्लेक्टेड रे दिखाओ और ऑब्जेक्ट और इमेज बना के जल्दी से दिखाओ। आपके पास पंद्रह सेकंड का टाइम है। ये आपका प्लेन मिरर दिया है मैंने अभी, पंद्रह सेकंड, ठीक है। अब देखो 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 इधर देखना ध्यान से, ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और आप इसकी इम-, आप क्या बनाएँगे, रेस बनाएँगे। तो मैंने कहा यार सबसे पहले ना मैं एक रेस सीधी भेजता हूँ, ये तो ये वापस सीधी लौट जाएगी। क्या यार तेज हो बचपन से, मुझे पता था तेज हो तुम। अभी ये रे यहाँ से सीधी लौट गई, ठीक है, ये रे सीधी गई थी और इसी रास्ते पर वापस लौट गई, ठीक है। अभी मैंने कहा एक रे और बना ले यार कोई सी, एक रे आपने ऐसे बनाई। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अब इसकी रिफ्लेक्टेड रे बनाने के लिए आपको थोड़ा नॉर्मल खींचना पड़ेगा और वो एंगल मेजर करना पड़ेगा, फिर उतने एंगल पर आपको रिफ्लेक्टेड रे ऐसे दिखानी पड़ेगी। ये उतने एंगल से ज्यादा एंगल पर चली गई कुछ, है ना, तो सेम एंगल पर जानी चाहिए। कितने एंगल पर, जितने एंगल पर इंसिडेंट हुई थी उतने ही एंगल पर ये जानी चाहिए। आर आई और आर की वैल्यू सेम होगी, अभी भी थोड़ी ज्यादा लग रही है मुझे। तो अभी इसको मैं अगर पीछे बढ़ाऊँगा और इस रे को पीछे बढ़ाऊँगा तो ये मुझे यहाँ पर मिलेगी इमेज। और अगर मैं रे डायग्राम में, ये एक इंसिडेंट रे थी, ये रिफ्लेक्टेड रे जाएगी, ये रिफ्लेक्टेड रे। अब देखो ये इंसिडेंट रे, ध्यान से देखना, बोर्ड पर हटना नहीं नजर। ये इंसिडेंट रे, ये दूसरी इंसिडेंट रे, ये इंसिडेंट रे वन, ये इंसिडेंट रे टू, ये दोनों इंसिडेंट रे कहाँ मिलती हैं? अरे यार कहाँ मिलती हैं ये दोनों, कहाँ मिलती हैं, कहाँ मिल रही है? ये तो दूर होती चली जा रही, कहाँ मिलेंगी ये, कहाँ मिलेंगी? यहीं मिलेंगी, यहाँ मिली हुई तो है ये, कहाँ मिलती हैं? यहीं कहाँ? ऑब्जेक्ट पर। कौन मिलेंगी ऑब्जेक्ट पर? कौन सी रेज? इंसिडेंट रे। तो ध्यान से देखो, इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन मतलब कटान बिंदु, जहाँ रेज मिलती हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, जहाँ पर एक दूसरे से मिलते हैं। इंटरसेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे क्या कहलाता है? Intersection point of incident rays is known as, known as object. ये भूलना मत, है ना, हल्ले गुल्ले में ना हो पाएगा ये सब, बहुत सीरियस होके समझना पड़ेगी बात को। Intersection point of incident ray को क्या कहते हैं? ऑब्जेक्ट कहते हैं। इमेज कहाँ है? उधर। ये कौन है? रिफ्लेक्टेड रे वन। ये कौन है? ये रेज कहाँ मिलेंगी? आगे जाके मिलेंगी कहीं पर? नहीं। पीछे मिल रही कहीं पर? हाँ। तो इमेज का नाम, इमेज कौन है? इंटरसेक्शन। हाँ, intersection point of reflected rays. समझ गए बात को कि ना समझे? पक्का समझ गए। अच्छा फिर से देखना, घबराने की कोई बात नहीं, ठीक। ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं? ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन आ चुकी है आपके पास, क्या डेफिनेशन है? बढ़िया। और इमेज की डेफिनेशन क्या आ चुकी है? रिफ्लेक्टेड रे। क्या बात है यार, ये तो आप समझ गए है ना, डन। चलो और बने बताना। और इमेज रियल कब होती है? जब मिरर के पीछे बने तो रियल होती है। देखो क्या है कि छोटी क्लासेस में जब आप रहते हो एट्थ में, सेवेंथ में, तो आपको बहुत कम बातें बताई जाती हैं, है ना। आपको क्या कहानियाँ ज्यादा सुनाई जाती है और बातें थोड़ी सी रिलेटिवली कम बताई जाती हैं, लेकिन जो भी बात बताई जाती है वो गलत नहीं बताई जाती, लेकिन कम बताई जाती है। कहना ठीक है यार, दिमाग ना खाओ, समझ गए, हाँ ठीक है।
अब सुनना लेकिन यहाँ पर ध्यान से, इन, इन ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं? रे। इमेज किसे कहते हैं? Intersection point of image, intersection point of reflected rays. ये बात याद रहेगी? ठीक। अच्छा अब सुनना, बहुत अच्छे से सुनते रहना, अभी खतरा बढ़ सकता है, इसको हटा रहा हूं मैं, हटा दूं? एक बहुत छोटा सवाल पूछ रहा हूं, ओरल बताना। ये मिरर है, यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, इसकी डिस्टेंस है टेन मीटर। इमेज कितने दूर बनेगी? किससे? ऑब्जेक्ट से, मिरर से। तो मिरर से इमेज बनेगी टेन मीटर की डिस्टेंस पर। ये बात में कोई डाउट नहीं है आपको, बिल्कुल भी नहीं है, पक्की बात है ना? ये तो अभी आपने बनाया ही था, दो मिनट पहले बनाया था अभी, ठीक है, बढ़िया है। और देखना इस बार, अभी मैंने कहा ये मिरर है, कौन है ये? मिरर है। यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, कैंडल रखी हुई जल रही है, ये कैंडल यहां रखी हुई है। इस मिरर से इस कैंडल की इमेज बनेगी क्या? कहां बनेगी? किधर? इधर, इधर। कैंडल से एक सीधी लाइन खींचो, एक यहां से मैच किया, रे भेजो रे भेजो कहने लगे, रे भेजो आप सीधे चुपचाप। फिर फिर यहां से नॉर्मल खींच के एक रिफ्लेक्टेड रे निकाल ली, ठीक, इसको यहां पीछे ले आओ, यहां बन जाएगी। बिल्कुल सही जवाब, एकदम परफेक्ट जवाब है कि यहां पर आपकी इमेज यहीं बनेगी। और आपको इमेज बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, और भी रेज बनानी पड़ेंगी, है ना। तो आप और भी रेज बनाओगे तो आपको यहां पर इमेज ऐसे बनती हुई साफ साफ दिखाई देगी, ठीक है। क्या इस यहां इमेज बनेगी, ये मेरे को कंफर्म हो गया, आपने बता दिया, ये आपका ऑब्जेक्ट था, इसमें भी आपको कोई डाउट नहीं है। एक आदमी यहां पर खड़ा हुआ इधर से देख रहा है, ये इधर इसकी आंख, आंख बनाते हैं हम लोग, इस ये आंख है, इसकी आंख नहीं समझ में आ रही, दिख गई आंख, है ना, पीले रंग की आंख तुमने कभी नहीं देखी, देख लो आज, पता नहीं बाद में देखने को मिले ना मिले। ये ऑब्जर्वर है, क्या ये ऑब्जर्वर इसको देख पाएगा इमेज को? अरे अभी रियल पीएल नहीं छोड़ो, अभी यहां पर बताओ ये इमेज इसको देखेगी कि नहीं, तो किसे देखेगी? अच्छा यहां पर एक ऑब्जर्वर है, ये ऑब्जर्वर क्या इस इमेज को देख पाएगा? ये ऑब्जर्वर, इसकी आंख यहां पर है, ये इसको देख पाएगा इमेज को?
अगर वो शीशे में
शीशे में तो ये देख पाएगा? नो। आपने कहा नहीं, इसको नहीं दिखाई देगी। ये देख पाएगा? नो। इसको भी आपने नो कर दी। कौन देख पाएगा?
शीशे के इस तरफ।
इधर। ये देख पाएगा?
हाँ, अगर ये उस साइड पर
किस एंगल में देखे? मतलब ये उ, उ, ऐसे करके देखे ऊपर को,
नहीं, ये मिरर में देखेगा।
मिरर में देख रहा है,
ये ये बना इसमें।
ये ऐसे है,
हाँ, इसमें मिरर बना।
ये ऐसे देख, ये देख पाएगा?
और एक
अरे ये यहाँ पर तुम बना लेना अपने, तुम बता ये देख पाएगा कि नहीं? नो, ये भी नहीं देख पाएगा, नहीं। अरे रेज रिफ्लेक्ट होंगी कहाँ से, वो तो देख लो पहले। ऐसे ऐसे करके रेज रिफ्लेक्ट होंगी तो भैया जो
कहीं भी
बना लो कहीं पर भी और बनाओ,
बस आगे से
कहाँ गई ये रिफ्लेक्टेड रे? तो यहाँ जा रही, तो रिफ्लेक्टेड रे जब आँख में जाएगी तभी तो वो दिमाग ब्रेन को उसको करेगा कैलकुलेट कि यहाँ पर इमेज है, और रिफ्लेक्टेड रे इसमें गई नहीं तो ये कैसे दिखेगा? नहीं देख पाएगा ना। तो कहाँ होनी चाहिए आँख? आप कहोगे इस जोन में ले आओ आँख को। अब इसके आँख के अंदर कौन जाएगा? रिफ्लेक्टेड रेज जाएँगी, और रिफ्लेक्टेड रेज जाएँगी तो क्या होगा? तो ये इसको देख पाएगा, क्योंकि रेज अंदर जाएँगी, उन्हीं रेज को तो पीछे ब्रेन कैलकुलेट करेगा। यहाँ पर रेज कौन सी जाएँगी? ये यहाँ से डायरेक्ट जाएँगी, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट दिखेगा, इमेज ना दिखेगी, क्योंकि रिफ्लेक्टेड रे तो इधर है। तो अभी अगर इस मिरर से इस इमेज का field of view, field of view पूछा जाए तो आप कहोगे इस जोन में, इस जोन में कहीं पर भी ऑब्जर्वर होगा, वो इस इमेज को देख लेगा। समझ गए? ये ऑब्जर्वर नहीं देख पाएगा। क्यों नहीं देख पाया?
क्योंकि इसकी
इसकी इस आँख में रिफ्लेक्टेड रे नहीं जाएगी, इस आँख में रिफ्लेक्टेड रे, इस आँख में रिफ्लेक्टेड रे नहीं जाएगी, इस आँख में रिफ्लेक्टेड रे जाएगी। This observer is in field of view of image, तो ये देख पाएगा। हाँ जी, हाँ, सिर्फ ये है जो देख पाएगा इमेज को, ये तीनों नहीं देख पाएँगे, क्योंकि ये observer, this is the only observer within field of view of image. मैं कितनी बार बोला, ये चौथी बार बोल रहा हूँ, field of view of image. समझ में आ रही बात आपको? ठीक है। फील्ड ऑफ व्यू क्या है इमेज का? The region in which one will get reflected rays, वो क्षेत्र, वो जगह जहाँ रिफ्लेक्टेड रेज मिलेंगी। समझ गए बात को? ठीक है, हाँ करो, नोट करो। एक छोटा सा सवाल और दे दिया जाए।
ये मिरर है, दो मीटर इसकी लंबाई है, ये दो मीटर मुझे पसंद नहीं आया, दो मीटर इसकी लेंथ है, पाँच मीटर की डिस्टेंस पर यहाँ पर एक सोर्स रखा हुआ है, इससे पाँच मीटर दूरी पर, पाँच मीटर की डिस्टेंस पर एक लाइन खींची गई है, परपेंडिकुलर लाइन, और इस लाइन पर एक ऑब्जर्वर चलेगा ऐसे, ठीक है, इस लाइन पर चलेगा, बोले चलो, ठीक है, ये ऑब्जर्वर कहाँ चल रहा है, इस लाइन पर चलेगा। ये आपका मिरर रखा हुआ है जिसकी लेंथ कितनी है, इसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर पाँच मीटर डिस्टेंस पर एक सोर्स रखा हुआ है, ठीक है, और ये काफी नीचे से चलता हुआ आएगा, ये ऑब्जर्वर इस लाइन पर बहुत दूर से चलता हुआ आएगा, ठीक है। इसकी स्पीड है वन मीटर पर सेकंड। कितनी स्पीड से चल रहा? वन मीटर पर सेकंड। आपको बताना है टाइम इंटरवल फॉर विच, क्या बताना है, time interval for which observer will observe the image in mirror, ठीक है। कितनी देर तक ये ऑब्जर्वर इमेज को देख पाएगा, इसको सॉल्व करने के लिए आपके पास चार सेकंड नहीं है, आपका आंसर गलत है। दो सेकंड कहने लगे भाई साहब दस सेकंड दिए आपको सॉल्व करने के लिए, तो आप कोशिश करो कि कुछ फाइंड करके बताओ जी। तो अभी देखो ये सोर्स है, इसकी इमेज कहाँ बनेगी, कितने दूर बनेगी मिरर से, पाँच मीटर की डिस्टेंस पर इमेज बनाओगे आप। इसमें कोई डाउट है आपको? आपको इमेज यहाँ मिलेगी, ठीक है, ये बात में कोई जरा सा भी शक तो नहीं। अब देखो होगा क्या कि ऐसा लगेगा जैसे ये इंसिडेंट रे तो यहाँ से आएगी, मान लो किनारे पर एक, ऐसा लगेगा, कैसा लगेगा जैसे रिफ्लेक्टेड रे कहाँ से आ रही, इस इमेज से आ रही, क्योंकि सारी रिफ्लेक्टेड रे कहाँ पर मिलेंगी, इमेज पर। तो आपको ऐसा लगेगा रिफ्लेक्टेड रे कहाँ से आ रही है, इमेज से आ रही, दिख रहा है। सिमिलरली यहाँ से जो रे जाएगी वो आपको ऐसा फील होगा कहाँ से आ रही, ये इसको डॉटेड बनाते हैं, है ना, ये ऐसा लगेगा जैसे कहाँ से आ रही है, यहाँ से ऐसे आ रही है। समझ गए बात को?
ये इंसिडेंट रे थी, ये रिफ्लेक्टेड रे थी, और रिफ्लेक्टेड रे पीछे इमेज से आती हुई फील होगी। ये रिफ्लेक्टेड रे, ये वाली रिफ्लेक्टेड रे, अरे बनाई नहीं, वो चली गई, वो ऑब्जर्वर तो बहुत नीचे से आ रहा है, है ना। ऑब्जर्वर तो कितने भी मैंने बोला था बहुत नीचे से चल के आ रहा है, है ना, घबराने की कोई बात नहीं है। अभी अभी हमें ये लेंथ पर, पूरे इस लेंथ पर इसको जो है रिफ्लेक्टेड रे मिलेंगी, इमेज दिखाई देगी। अब हमें अगर ये लेंथ मिल जाए तो सवाल खत्म, ठीक है। अब देखना यहां पर ध्यान से, ये लेंथ कितनी है? पांच मीटर। तो ये लेंथ कितनी मिली आपको? पांच मीटर आगे गए तो कितनी लेंथ मिली? कितनी लेंथ मिली है? दो मीटर। अरे ये आप पांच मीटर आगे बढ़ोगे तो ये लेंथ कितनी मिलती है? दो मीटर मिलती है कि नहीं? अगर आप यहां से पांच प्लस पांच दस और पांच पंद्रह मीटर आगे जाओगे तो ये वाली लेंथ कितनी मिलेगी? तो आपने कहा देखो ध्यान से देखना, पांच मीटर पर आगे जाने पर दो मीटर लेंथ मिलती थी, तो पंद्रह मीटर आगे जाने पर लेंथ कितनी मिलेगी? तो आप पांच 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 तीन बार गए तो दो प्लस दो प्लस दो छह हो गया। ये समझ नहीं आ रही बात, बिल्कुल समझ में नहीं आ रही। ये एक ट्रायंगल दिख रहा है आपको, ये एंगल थीटा मान लो, तो अभी ये लेंथ कहलाएगी परपेंडिकुलर और ये लेंथ क्या कहलाएगी? बेस। तो टेन थीटा की वैल्यू इस ट्रायंगल से बताओ, ये परपेंडिकुलर बोलो कितना है? अब बोलो ना, ये पूरा दो है तो ये कितना हुआ? वन, और नीचे बेस कितना आएगा? फाइव। अब हमने कहा ये पूरी लेंथ थी मान लो डी, तो ये आधी लेंथ कितनी हो जाएगी? डी बाई टू। अब मैंने कहा बड़ा वाला ट्रायंगल देखो, यहां से पूरा ये वाला ट्रायंगल देखो, दिख रहा है ट्रायंगल? इस ट्रायंगल से टेन थीटा के लिए परपेंडिकुलर ये बनेगा और बेस ये पूरा बनेगा, कितना है ये? पंद्रह। तो इसको अगर आप लिखोगे तो आप लिखोगे परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बेस है पंद्रह, तो इधर से डी की वैल्यू बताओ सिक्स आ गई। इसका मतलब ये पूरी कितनी लेंथ आई आपके पास? सिक्स मीटर। इसको मैंने ऐसे समझाया था कि अगर आप पांच आगे जाओगे, फाइव मीटर आगे जाओगे तो दो लेंथ मिलती है, दो मीटर मिलती है लंबाई टोटल। और अगर तीन गुना आगे जाओगे तो तीन गुनी लेंथ मिलेगी, तो दो की तीन गुनी कितनी हो जाएगी? छह हो जाएगी। ये वही टेन थीटा वाला ही तो है कि वन के लिए फाइव, सिमिलर ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट है ये। ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल बड़े वाला, ये सिमिलर ट्रायंगल है, तो जो डिस्टेंसेस का इनका साइड्स का रेशियो होगा वो सेम होगा। तो अभी इसकी साइड थी पांच और ये साइड थी दो, तो जब साइड पंद्रह करोगे तो साइड हो जाएगी छह, ताकि रेशियो सेम रहे।
ठीक है, तो अगर ये 6 मीटर इसको चलना है तो कितनी देर लगेगी? स्पीड कितनी है इसकी? 1 मीटर, तो 6 सेकंड तक आपका आंसर क्या आ जाएगा? 6 सेकंड तक इमेज इसको दिखाई देगी। ठीक है, इसमें कोई डाउट तो नहीं? बढ़िया, कर लेंगे ना? कह लें हाँ कर तो लेंगे, और करें, और कर सकते हैं, ठीक है, एक दो छोटी छोटी बातें और कर लेते हैं आपसे। देखिए एक एग्जाम्पल और लेंगे, आप बहुत अच्छे से समझना। ये एक मिरर है, ठीक है, बोर्ड पर एकदम नजर रखनी पड़ेगी। यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ये 10 मीटर की डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट है। इमेज कहां बनेगी? 10 मीटर पीछे बनेगी, पक्का? तो यहां पर इमेज बनेगी कितने डिस्टेंस पर? At a distance of 10 metre. इसमें कोई डाउट है आपको? नहीं है डाउट, पक्की बात। अभी मैंने कहा ये ऑब्जेक्ट यहां पर मिरर की तरफ चलना शुरू कर दिया 2 मीटर पर सेकंड से, ठीक है। तो can you tell me what is the speed of image? ये मिरर आपका फिक्स्ड है, जल्दी बताओ। हाँ, ऑब्जेक्ट अगर 2 मीटर पर सेकंड से मिरर के पास जा रहा है तो इमेज क्या वहीं बनी रहेगी या इमेज भी मिरर के पास आएगी? कितनी स्पीड से चलेगी इमेज? सेम स्पीड से, अपोजिट डायरेक्शन में। इस डायरेक्शन में 2 मीटर पर सेकंड से चलेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है आपको। तो अगर मैं आपसे स्पीड ऑफ इमेज पूछूं तो आप मुझे बता दोगे? कैसे बताया आपने कि सेम स्पीड से चलेगी? हाँ, क्योंकि बराबर डिस्टेंस रखनी है ना। अरे बराबर रखनी है कि नहीं? तो भाई अगर ये 2 मीटर आगे खिसक गया तो ये भी 2 मीटर इधर खिसक जाएगी। तो ये बात तो एकदम क्लियर है, कोई घबराने की बात है नहीं। एक और बताओ जल्दी जल्दी। ये मिरर है, कौन है? मिरर, मिरर मेरे को पसंद नहीं है। आ रहा है आप तुमको पसंद? मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा। आए जी, ये मिरर है, हैं? हम्म, ये एक लाइन है, घबराने की कोई बात नहीं। इसकी मिरर की लेंथ है 5 मीटर। कितने मीटर लेंथ है? 5 मीटर। इस लाइन पर चल रहा है एक कछुआ। कौन है ये? कछुआ। कछुआ समझते हो आप लोग? टॉर्टोइज, टर्टल कर लो। चलो टर्टल क्यों लिख रहा हूं मैं? स्पेलिंग इसकी आसान है इसलिए। ये पानी में रहता है, टर्टल नहीं लिखना चाहिए, क्या लिख दे? टॉर्टोइज। अब ठीक है, कोई घबराने की बात तो नहीं। टर्टल पानी में रहता है, पक्की बात है। समंदर में रहता है, मेन उसमें मेनली समंदर में रहता है। टॉर्टोइज जमीन पे भी रहता है। और एक और भी तो होता है। हाँ चलो चलो भाई साहब, चलो सवाल करो चुपचाप, ठीक है। ये एंगल आपको दे देते हैं 37 डिग्री, 37 चलेगा ना। एक बात भी दे देते हैं आपको, साइन 30, साइन समझते हैं ना सब लोग, साइन वाइन समझते हैं कि नहीं? बताया था मैंने पहले आपको साइन कॉस के बारे में थोड़ा। साइन 37 की वैल्यू होती है 3/5, ये भी इंफॉर्मेशन दे दी आपको, कोई घबराने की बात ना है। कछुआ चल रहा है यहां पर, इस डायरेक्शन में चल रहा है, ठीक है। Find the distance in which tortoise will observe its image. 15 second का सवाल है। और ये इसमें जितनी भी Physics लग रही है वो क्लास 10th की भी नहीं है, क्लास 8th की Physics यूज हो रही है। क्लास 8th में जो आपने बातें पढ़ी थी केवल वही यूज हो रही हैं। उसमें मैंने कुछ बातें थोड़ी थोड़ी सी आपको जोड़ी है, बहुत हल्की हल्की सी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ भी नहीं जोड़ा। ये टर्म जरूर क्लास 8th के लिए थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अब आपके लिए मुश्किल नहीं है, इसको करें जल्दी से। हाँ जी, ऐसा कोई सवाल क्लास 8th में नहीं है, डेफिनेटली नहीं है। मैं कह रहा हूं Physics जो लग रही है वो क्लास 8th की Physics है।
है ना। सवाल कहाँ से होगा क्लास एट्थ में ऐसा? ठीक है चलो जल्दी करो, इसीलिए तो मैं क्लास एट्थ में नहीं पढ़ा रहा हूँ, ये मैं क्लास एट्थ में थोड़ी पढ़ा रहा हूँ। ये भी ये टॉर्टोइज, तभी इमेज दिखाई देगी इसको, बिल्कुल सही बात है। मैंने आपको फील्ड ऑफ व्यू समझाया था ना अभी, कब तक इमेज दिखती है किसी को अपनी? नहीं सामने आमने नहीं है। अब आपके पास पंद्रह सेकंड का टाइम है, कर दो नहीं तो मैं कर दूँगा। हाँ भाई, तो ना हो पाया मतलब, है ना, कहने लगे ना हो पाएगा। अभी क्या है कि यहाँ से ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया, इसमें कोई समस्या है किसी को? इधर इस पर मैंने एक लाइन परपेंडिकुलर यहाँ ड्रॉप किया, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं? मैंने कहा मान लो कछुआ यहाँ पहुँच गया, टर्टल आपका यहाँ आ गया, इसकी इमेज कहाँ बनेगी? तो आप कहोगे देखो मिरर को एक्सटेंड करो ऐसे अंदाजे से, थोड़ा सा मिरर को एक्सटेंड कर लो, है ना। अब आप कहोगे कि इसकी इमेज सेम डिस्टेंस पर यहाँ कहीं बनेगी, इसमें कोई डाउट है किसी को? नहीं है, पक्की बात है। तो अभी ये जो रिफ्लेक्टेड रेज आएँगी वो इससे जाती हुई दिखाई देंगी कुछ ऐसे। इसको मैं थोड़ा और दूर ले जाता हूँ, यहाँ ले गया मान लो, ये टर्ट दिख रहा है, ये ना दिख रहा होगा, यहाँ ले गए टर्टल को, तो इमेज कहाँ दिखाई देगी? कुछ सेम डिस्टेंस पर नीचे। एजाज ये कैमरे में आ रहा है, ठीक। तो ये सेम डिस्टेंस में ज्यादा नीचे नहीं ले जा पाऊँगा, you know there limitations are there. तो अब रिफ्लेक्टेड रे कहाँ से जाती हुई दिखाई देंगी आपको? ऐसे, ऐसा लगेगा आपको रेज यहाँ से, रिफ्लेक्टेड रेज, रिफ्लेक्टेड रेज कैसी लगेगी? जैसी इमेज से आ रही है। रिफ्लेक्टेड रेज कहाँ से निकलती हुई फील होती है? इमेज से। तो आपने कहा इमेज से फील होती है तो रिफ्लेक्टेड रे एक तो ये बना दोगे आप एक किनारे से, और दूसरे किनारे से अगर आप बनाओगे तो ये बना दोगे। इमेज तब दिखेगी जब ऑब्जर्वर यहाँ पर होगा। क्या ऑब्जर्वर यहाँ पर है इस जोन में? कछुआ क्या इस जोन में है? तो इस कछुए को अपनी इमेज नहीं दिखाई देगी। कब तक दिखेगी उसे अपनी इमेज? जब तक वो इसके ठीक सामने ना होगा, यहाँ तक इमेज दिखा, और यहाँ से दिखनी शुरू होगी। अभी यहाँ की इमेज क्या होगी? सीधी यहाँ बनेगी और रेज यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर पहुँच जाएँगी आँख में। समझ गए? तुमने सही दिया था आंसर मेरे ख्याल से। तो अभी आपको इस लेंथ पर इमेज दिखाई देगी, ये वाले लेंथ पर कछुए को अपनी इमेज दिखाई देगी। ये लेंथ हम कैसे फाइंड करेंगे? तो हमने कहा ये डी लिख लो, इसको लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? अब ये डी फाइंड करना है साइन थर्टी सेवन, अगर ये एंगल साइन थर्टी सेवन है तो इसकी वैल्यू कैसे निकालोगे? साइन 37 का मतलब थ्री बाई फाइव। अब इस एंगल के सामने वाली साइड क्या कहलाएगी? परपेंडिकुलर। और ये बेस और ये कौन? ये डी आपका बनेगा हाइपोटेन्यूज। तो मुझे को ये डी चाहिए, तो मैं इस पी की वैल्यू क्या लिखूँगा? Under root of D square minus twenty five. इसका स्क्वायर इन दोनों के स्क्वायर के सम के बराबर होता है। अरे डी स्क्वायर जो आप लिखोगे वो पी स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फाइव लिखोगे कि नहीं? तो मुझे पी चाहिए, तो आपने कहा फिर D square minus twenty five is equal to P square. तो पी की वैल्यू क्या बताओगे? पी की वैल्यू यहाँ से स्क्वायर हटाओ तो यहाँ अंडर रूट लग जाएगा। ठीक है, पी की वैल्यू आ गई। अब आपके पास साइन थर्टी सेवन की वैल्यू क्या थी? Under root of D square minus twenty five divided by perpendicular upon hypotenuse, that is D is equal to three by five. अब यहाँ से आपको मुझे डी बताना है, कैसे बताओगे? सॉल्व कर पाएँगे कि नहीं? स्क्वायर करके मल्टीप्लाई कर दो क्रॉस, तो ये स्क्वायर करके जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा nine D square is equal to twenty five D square minus twenty five. तो ये बन गया आपका sixteen D square is equal to twenty five into twenty five. तो डी की वैल्यू कितनी आ गई? ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर, साढ़े बारह का आधा, सवा छः, सिक्स पॉइंट टू फाइव मीटर आपका आंसर आया। ये बिल्कुल एट्थ क्लास का नहीं है। ये एट्थ क्लास में कहाँ करवा रहा हूँ मैं? एट्थ क्लास में करवा रहा हूँ? ये किसी भी क्लास का नहीं है, ये क्लास का है। जिन लोगों की क्लास होती है वो करते हैं, है ना? ठीक है, जानलेवा हो गया मामला, मतलब कहने का। देखो इसकी मैथमेटिक्स भले से हार्ड हो, लेकिन आप Physics नहीं कर पा रहे थे इसकी। जैसे मैंने आपसे कहा, कैसे कहा मैंने कहा एक, अब फिर से मैं सवाल दे रहा हूँ। मैंने कहा ये मिरर है, यहाँ पर ऐसे करके एक कोई चल रहा है, फिर टर्टल चला दिया। मुझे मैथ से मतलब नहीं है, मुझे Physics दिखनी चाहिए आपको पकड़ा रही कि नहीं। ये टर्टल ऐसे जा रहा है, तो the, so the region in which length इसमें शो करो आप डायग्राम बना के, जहाँ तक वो अपनी इमेज को देखेगा। Show the length in diagram for which tortoise will observe its image. मुझे सिर्फ डायग्राम में दिखाओ कितनी लेंथ तक ऑब्जर्व करेगा वो, उसके बाद मैथमेटिक्स आप नहीं कर पाओ कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप दिखाओ तो वो डायग्राम मुझे कहाँ तक दिखाई देगी उसको। पन-, पाँच सेकंड देंगे आपको, बताओ दिखाओ क्या बनाया डायग्राम। हाँ अभी सही बनाया, बन गया कि नहीं? बनाओ दस सेकंड। देखो अभी टॉर्टोइज को अपनी इमेज कब तक दिखाई देगी? जब तक वो ठीक मिरर के सामने इस जोन में होगा। समझ गए आप? अगर अपनी इमेज देखना चाहते हो, आप एक मिरर ले लो, है ना, आपकी आँख इमेज देखती है, आँख को आँख की इमेज देखनी है, तो जब तक आँख मिरर के ठीक सामने होगी तब तक ही इमेज दिखाई देगी। समझ में आ रही बात? जैसे आपने ऐसे मिरर बनाया, आपको अपनी इमेज देखनी, आँख की इमेज, बाकी पार्ट की इमेज की बात नहीं हो रही। तो जब तक आपकी आँख इस जोन में रहेगी आप अपनी इमेज देख पाओगे, आँख की इमेज आँख को दिखाई देगी। ठीक है, आप कभी एक्सपेरिमेंट करके देख लेना, मिरर को रखना और सीधे ऐसे चलाना ऊपर नीचे, तो पूरी लेंथ में आपको इमेज दिखाई देगी। ठीक है, क्लियर है ना ये बात? अब मिरर को टेढ़ा कर लो चाहे कैसा भी कर लो, जब तक उसके ठीक सामने रहोगे तब तक ये आँख की इमेज आँख को दिखाई देगी। तो ये ऐसे वो रीजन मिलता है, तो मिरर के ऐसे ये रीजन मिलेगा। इस रीजन में जब तक आप रहोगे, आप कहीं भी घूमते रहो, इधर आओ इधर आओ इधर जाओ इधर जाओ, आँख को आँख की इमेज दिखेगी। अब चूँकि आप इस लेंथ पर चल रहे हो, तो आपने कहा ये वाली वो लेंथ है जिस लेंथ पर जब ये टर्टल चलता हुआ गुजरेगा तो यहाँ तक की लेंथ पर उसको अपनी इमेज दिखाई देगी। ये कितना सिंपल सी बात है, कोई मुश्किल बात है? अब इसमें करते क्या है हम लोग, कंफ्यूज करने के लिए मेरे को टेढ़ा मेढ़ा करते रहते हैं बार बार, तो आप कंफ्यूज होते रहते हो, है ना। फिर बेसिक मैथ्स का कुछ पार्ट आएगा जो कि अपन पढ़ेंगे। मैथ्स तो बहुत पढ़नी है, थोड़ी मोड़ी तो पढ़नी नहीं है, लेकिन Physics तो सीखनी ही पड़ेगी। ठीक है, ठीक है। ये लाइन और टेढ़ी मतलब, हाँ हाँ मैं समझा नहीं, इधर आके बताओ, बोर्ड पर आके बताओ मुझे। हम्म, ये 90 डिग्री पर चलेगी रेज, ये रीजन जो भी चलेगा 90 डिग्री पर। हाँ खींच लो ना इसको, कितनी खींचनी है आपको, ज्यादा खींचनी? हम्म,
यहाँ से
इधर आओ, बोर्ड पर आओ, बताओ क्या कह रहे हो।
अगर ये यहाँ से ठीक है, तो इसकी जो रिफ्लेक्टेड तो इसकी जो कितनी दूर होगी?
तो वो आँख में कैसे जाएगी वापस लौट के? उसको खुद की अपनी इमेज देखनी है ना।
रिफ्लेक्टेड रे ना,
अरे यहाँ पर कछुआ आ गया, दिखाओ इधर, यहाँ आ गया आपका आँख, यहाँ पर आ गई कछुए। अब रिफ्लेक्टेड रे बनाओ और वापस आँख में आनी चाहिए।
रिफ्लेक्टेड रेस
वापस आँख में आए ना तभी तो इमेज दिखेगी उसको। ये कछुआ इधर है, कहाँ जा रही है? यहीं से चलेगी रे,
तो यहाँ से ऊपर जाएगी ना पहले,
कहाँ चली? तो ऊपर जाके तो यहाँ चली जाएगी ना, आँख में कैसे आएगी?
यहाँ से
तो भी नहीं जाएगी। तो भी अगर ये सीधी यहाँ गई तो भी रिफ्लेक्टेड रे इधर चली जाएगी, तो आँख में नहीं जाएगी ना।
सीधी
तो रे यहाँ से सीधी जाएगी तभी लौट के सीधी आएगी, सीधी गई सीधी लौट के आई तो इमेज दिखेगी। अरे भाई रे वापस आँख में भी तो आनी है। अभी यहाँ पर आपने ऑब्जर्वर रखा तो रे सीधी जाएगी, जो वही रे इसकी लौट के वापस आएगी। तो जब यहाँ पर पहुँचा ऑब्जर्वर तो जो रे सीधी जाएगी वही रे लौट के आँख में आएगी, तो देख पाएगा ना। रे उधर चली गई इधर चली गई, उससे थोड़ी दिखेगा इसको। समझ गए बात को? समझ गए ना बात को? ठीक है ठीक है, चलो इसको नोट करो जल्दी। ठीक है, तो जानलेवा हो गया मामला आप लोगों के साथ, है? जानलेवा होता है थोड़ा थोड़ा, धीरे धीरे जानलेवा होना जरूरी है, नहीं तो क्या होगा? हाँ, फिर वहाँ पर एग्जाम में जानलेवा होता है सीधा, फिर सबका कार्यक्रम समाप्त हो जाता है। तो प्लेन मिरर पे मैंने आपको प्रैक्टिस करा दी आज थोड़ी थोड़ी, है ना। क्लास 10th में जो मेनली टॉपिक है वो क्या है? एक तो है spherical mirror, plane mirror class 8th में था, ठीक है। 9th में आपको रे के बारे में कुछ नहीं पढ़ाया गया। फिर 10th में आता है आपके पास स्फेरिकल मिरर, और क्या है, और आपके पास स्फेरिकल लेंस भी है। लेंस नाम सुना होगा आपने, सुना है कि नहीं सुना है? और स्फेरिकल मिरर के बाद थोड़ा रिफ्रैक्शन का कॉन्सेप्ट है। रिफ्रैक्शन समझते हैं थोड़ा बहुत? एक होता है रिफ्लेक्शन, एक होता है रिफ्रैक्शन। जब रे वापस किसी मीडियम से टकरा के लौट आए, जैसे मान लो आपने कहा यहाँ पर रे आई और ये वापस लौट गई, तो इस फिनोमेना को क्या कहते हैं? रिफ्लेक्शन। और अगर रे इधर चली गई कुछ पार्ट, रे का कुछ पार्ट अगर दूसरे मीडियम में चला गया, जैसे ये एयर है मान लो, है ना, और ये गिलास है, तो अभी क्या हुआ कि अगर रे का कुछ पार्ट ये जो वापस लौट गया सेम मीडियम में, इसे क्या कहेंगे इस फिनोमेना को? रिफ्लेक्शन। और ये रे अगर दूसरे मीडियम में चली गई, कांच में चली गई, तो इसको कहते हैं रिफ्रैक्शन, है ना। अब हम रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन में हमारे पास जो इस क्लास में, क्लास 10th में है, वो मेनली कौन है? स्फेरिकल मिरर। और रिफ्रैक्शन पढ़ोगे आप, और क्या पढ़ोगे? लेंस। लेंस कितने तरह के होते हैं? दो तरह के होते हैं। कौन कौन से? Concave and convex mirror, concave and convex lens, ठीक है। और थोड़ा रिफ्रैक्शन। इसके बाद अगला चैप्टर जो आता है उसमें आपको पढ़ाया जाता है किसके बारे में? आई के बारे में। आई में कुछ डिफेक्ट्स होते हैं, मायोपिया होता है बता रहे हैं, और प्रेस बायोपिया होता है, और एक अजीब सा नाम है एस्टिग्मेटिज्म, और एक और अजीब सा नाम है हाइपर मेट्रोपिया। तो कुछ डिफेक्ट होते हैं आंख के, वो भी अपन पढ़ेंगे आराम से, घबराने की कोई बात नहीं है। आज अपन यहीं पर खत्म करते हैं, ठीक है, चलिए।